Hi friends, welcome to Abida's kitchen. आज मैं फिर से आपके लिए एक नई रेसिपी लेकर आई हूँ। तो आज की रेसिपी बहुत ही डिलीशियस और इंटरेस्टिंग होने वाली है, तो वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। चैनल पे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए फिर शुरू करते हैं आज की ये रेसिपी।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, आज हम बनाने वाले हैं ये इंस्टेंट बहुत ही डिलीशियस यमी सा मिर्च का अचार। तो चलिए शुरू करते हैं। तो मिर्च का अचार बनाने के लिए मैंने यहाँ पर ये बड़ी वाली मिर्ची ली है, achar wali. इसका इस तरह से डंठल हटा देंगे और इसे मैंने धो के अच्छे से पोंछ के सुखा लिया है। और इस तरह से मैं इसके चार पीस कर रही हूँ। आपको जो शेप पसंद आए वो उसमें इसको काट सकते हैं। एक तो ये तीखी नहीं होती है, ऊपर से इसका अचार बहुत ही बढ़िया लगता है खाने में। तो ये देखिए ये तैयार हो गई है। तो अचार में डालने के लिए यहाँ पे मसाले हैं। इसमें मैंने ये सरसों ली है पीली वाली। अगर आपको ये ना मिले तो आप ये जो काली वाली सरसों आती है ये ले सकते हैं। और इसके साथ आपको लेनी होगी ये राई। जो pili sarson होती है ना उसमें अपनी एक खटास होती है, लेकिन काली सरसों में खटास नहीं होती है, इसीलिए हमें उसे खटास के लिए उसके साथ लगानी पड़ती है राई। kalonji, Kala namak और सादा नमक, धनिया, methi dana, saunf और जीरा। तो, तो अब हम इन मसालों को रोस्ट करेंगे। तो सबसे पहले मैंने यहाँ पे kalonji ले ली है, इसको हम रोस्ट कर लेंगे। बिल्कुल धीमी आंच पे हमें इन्हें रोस्ट करना है। कुछ ही मिनटों में ये देखिए, कुछ सेकंड्स में ये हमारी रोस्ट हो जाती है, क्योंकि थोड़ी सी है। और सभी की क्वांटिटी मैंने डिस्क्रिप्शन में लिखी है, आप वहाँ से इनकी एग्जैक्ट क्वांटिटी देख लीजिएगा। तो इन सभी को हम डाल देंगे और अब हम इन्हें हल्का हल्का रोस्ट करेंगे। मतलब हमें इनका कलर चेंज नहीं करना है और ना ही इन्हें जलने देना है, अदरवाइज़ हमारा जो मिर्च का अचार है उसका जो टेस्ट है ना वो अच्छा नहीं आएगा। तो आप देख सकते हैं ये बहुत बढ़िया से रोस्ट हो गया है। इसको थोड़ा ठंडा करेंगे और उसके बाद इसको इस तरह से दरदरा सा कूट लेंगे। तो मिर्ची में हम डाल देंगे ये अपना कुटा हुआ और भुना हुआ मसाला और डाल देंगे kalonji. इसे हमने नहीं कूटा है क्योंकि kalonji कड़वी हो जाती है कूटने से। नमक, और अब हम इसमें डालेंगे ये हल्दी, जो कि हाफ़ टी स्पून डाली है मैंने। साथ ही में ये deggi mirch, इससे कलर बहुत बढ़िया आता है।
और हमारे अचार में देखिए ज़्यादा तीखा अगर आपको पसंद है तो आप सादी वाली मिर्ची इसमें डाल सकते हैं। वैसे देगी मिर्च काफ़ी रहेगी। ये अचार बहुत ही बढ़िया लगता है, किसी भी पराठे के साथ में, किसी भी डिश के साथ आप इसे खा सकते हैं। तो ये करीब 100 ग्राम यानी कि एक कप मैंने ये सरसों का तेल गरम कर दिया है और इसमें हमने डाली है हाफ़ टी स्पून हींग। तो हम इसे इस तरह से इसमें डाल देंगे और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और हमें इसमें इससे ज़्यादा कुछ नहीं करना है और ये हमारा अचार जो है तैयार हो गया है। और ये देखिए, इसे आप किसी भी एयर टाइट कंटेनर में भर के आराम से महीनों तक खा सकते हैं। बस आप इसे थोड़ी सी धूप लगा दिया कीजिए, जैसे अभी तो धूप निकल रही है और अगर सर्दियों में धूप नहीं भी निकलती है तो भी कोई दिक्कत की बात नहीं है। हमने जो सरसों का तेल इसमें डाला है वो काफ़ी अच्छे से पका के डाला था, तो ये अचार ख़राब नहीं होता है। आप इसे किचन शेल्फ पे ही रख सकते हैं। तो देखा ना फ्रेंड्स आपने कितना इजी है इस अचार को बनाना, साथ ही में बहुत ही डिलीशियस बनके तैयार होता है। आप इसे एक बार बना लीजिए और पूरी सर्दी आप हर तरह के पराठों के साथ इसका मज़ा ले सकते हैं। तो वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। मैं मिलूंगी आपसे नई रेसिपी में नई वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखिए।